Hello and welcome to Thikana, मैं हूं khushboo hazare. सलमान खान के फादर सलीम खान के खिलाफ पुलिस कंप्लेंट हो गई है। क्या है ये कंप्लेंट, किसने की है ये कंप्लेंट, ये मैं आपको बताऊंगी bollywood right now में। सलमान खान ने कुछ ही दिनों पहले अपनी कुछ पिक्चर्स शेयर की और उन्होंने बताया कि किस तरह से वो इस Lockdown के टाइम पर अपने फार्म हाउस पर ही अटक गए हैं। ऐसे में वो अपने पिता सलीम खान से बहुत दूर है। सलीम खान यहाँ मुंबई में ही है, वहीं सलमान खान panvel में है। और हाल ही में सलीम खान को लेकर उनके घर के आसपास के कुछ लोगों ने कंप्लेंट कर दी है। बांद्रा अथॉरिटीज़ ने बताया है कि उनके पास सलीम खान साहब की एक फ़ोटो है जिसमें वो बांद्रा प्रोमेनेड में नज़र आ रहे हैं। ये फ़ोटो उन्हें किसी अननोन आदमी ने भेजी है, लेकिन इस फ़ोटो के साथ उन्होंने ये बताया है कि सलीम खान साहब Lockdown होने के बावजूद पिछले कई दिनों से हर रोज़ सुबह साढ़े आठ से लेकर नौ के बीच बांद्रा प्रोमेनेड में वॉक करने आते हैं, जबकि अथॉरिटीज़ ने सबको Lockdown के चलते घर से बाहर निकलने के लिए स्ट्रिक्टली मना कर दिया है। इनफैक्ट अथॉरिटीज़ के साथ साथ सलमान खान ने भी अपनी कई वीडियोस में लोगों को और अपने फैंस को गुजारिश की है, हाथ जोड़कर बोला है कि प्लीज़ अपने घर में ही रहो, अपने घर से बाहर मत निकलो। ऐसे में सलमान के फादर खुद घर से बाहर निकल रहे हैं, तो उनकी इसी चीज़ पर लोगों ने सवाल उठाए हैं। सलीम खान से जब इस बारे में सवाल पूछे गए तो उनका जवाब आया कि उन्हें बैक की प्रॉब्लम है और डॉक्टर्स ने उन्हें वॉक करने के लिए कहा है। सलीम खान पिछले 40 सालों से वॉक कर रहे हैं और ऐसे में Lockdown के चलते उन्होंने गवर्नमेंट से स्पेशल परमिशन ली है। साथ ही उनके पास 30 अप्रैल तक का पास है, जिसके चलते उन्हें वॉक करने के लिए अलाउ किया गया है। सलीम खान साहब ने यह भी कहा है कि वो पिछले 40 सालों से वॉक कर रहे हैं और अचानक से अब वॉक करना बंद कर देंगे तो बैक पेन की प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ सकती है, इसीलिए वो आधे घंटे के लिए वॉक पे जाते हैं, लेकिन पूरी सेफ्टी का ध्यान रखते हैं। वेल, जाहिर सी बात है, Lockdown के चलते हम कई ऐसी वीडियोस देख रहे हैं कि पुलिस और आम जनता में बहुत ही ज़्यादा झगड़े हो रहे हैं। इनफैक्ट लोगों पर लाठियां भी बरसाई जा रही है। यानी कि हम देख चुके हैं कि प्रशासन लोगों के खिलाफ कितना स्ट्रिक्ट है। ऐसे में एक नामी राइटर और सुपरस्टार के पिता सलीम खान जब वॉक पर जाते हैं तो लोगों का यही सवाल आता है कि क्या आम जनता के लिए और सेलिब्रिटीज़ के लिए अलग-अलग कानून है। सलीम खान ने अपने पूरे स्टेटमेंट को ख़त्म करने के साथ ही एक और बात कही है कि मेरे अलावा वहाँ पर और भी लोग हैं जो अपने पेट्स को घुमाने आते हैं, जो घूमने फिरने आते हैं, लेकिन उन सभी में से मेरी ही शिकायत हुई क्योंकि मैं एक सेलिब्रिटी हूँ और शायद इसी का खामियाजा मैं भुगत रहा हूँ। वेल, आपको क्या लगता है सलीम साहब की कंप्लेंट क्यों हुई? एक सेलिब्रिटी होने के कारण या फिर रूल्स तोड़ने के कारण? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। bollywood right now में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की लेटेस्ट खबर के साथ। सब्सक्राइब करें ठिकाना।